हेलो दोस्तों मैं लोट किया चुका हूँ मार्शियल गौद के एक निव एपिशोड के साथ अब तक अगर आप लोगों ने हमारे सेनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब कर दिजजे इस तरह की निव वीडियो देली देखने के लिए अब तरह हमने मार्शियल गौद में देखा कि सू फैंग अपने आपको हैवनली रिलिम में ब्रेक्टू करने के लिए 18 गोल्ड ड्रेगन फॉर्मेशन के अंदर कल्टीविशन करने के लिए जा चुका है क्योंकि उदर सू फैंग ब्रेक्टू कर रहा होता है और और उदर एक दो करके सारे पिलर ओफ लाइट एक्टिव होने लग जाते है जिसको देखे सारे लोग बहुत हैरान हो चुके है तभी चैंक्यान हैरानी से कहने लगता है यह कैसे हो सकता है सू फैंग ने तो इदर 18 लाइट ऑ फिलर को एक्रिशिव कर लिया है तभी यह में दिखाया जाते है वह 18 पिलर ओफ लाइट ड्रेगन में हो जाता है और आश्मान में जाने लग जाता है जिसकी बज़े से उदर एक बहुती पावरफुल फिनोमेना क्रियेट होने लग जाता है जिसको देखे एंजिस्टर भी हैरान हो जाते है और इसको देखने के लिए सारे उपर की तरफ देखने लग जाते है तभी हमें तोड़ी देर बाद दिखाये जाता है उस फ्रमेशन में एक बहुती बड़ा थमाका हो जाता है और उदर बहुती थुआ ही थुआ हो जाता है तभी हमें दिखाया जाता है उस थुए के अंदर से शूप यंग बाहर आ जाता है तभी हमें पता सलता है शूप यंग फर्स लेवल ऑफ हैवेनरी रिलिम में कर पाऊंगा तो heaven realm का कोई भी बंदा मेरे सामने फाइट नहीं कर पाएगा तभी देंग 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 सुफैंग का ये बात सुनके सुफैंग को कहने लगती है सुफैंग में तुमारे उपर बिलीप करती हूँ अभी नहीं तो फिलाल तुम इस लाइफ निंग के कॉंप्रीट पावर को कॉंट्रोल कर पाओगे मगर अभी तुमने सक्सेस्फुली heaven realm में ब्रेक्टू कर लिया है इसलिए तुम इस समय को एंजॉय करो तभी सुफैंग देंग को कहने लगता है तुमने सही का और मेरे फ्री टाइप ऑफ लाइफ निंग नाइफ लेवल ऑफ heaven realm के बंडे के सबसे powerful attack से भी strong है इसलिए मुझे कोई सिंटा करने की ज़रूरत नहीं है heaven realm के बंडे से fight करने में और मैं यह भी मैसुष कर पा रहा हूँ कि मैं जबजब powerful हो रहा हूँ और breakthrough कर पा रहा हूँ मैं थीरे थीरे से इन lightning के उपर control ज्यादा कर पा रहा हूँ और म मेरे पास ability है कि मैं martial skill को create कर सकता हूँ तब भी मैं बहुत ही विक हूँ इसलिए मैं अभी senior का martial skill को शिखूंगा और बहुत सारा experience गेंज करूंगा ऐसा हो जाने के पास एक दिन ऐसा समय आएगा कि मेरे पास खुद का एक martial skill होगा तभी डेंग डेंग कहने लगती है जब ऐ में दिखाये जाता है वो सारे लोग शूफेंग के पास आने लग जाते है और शूफेंग को करने लग जाते है जिसको सुनके शूफेंग भी पीछे मुर के देखता है तभी में थोड़ी देर बात दिखाये जाता है फाउंडर शूफेंग के पास आके शूफेंग को कहने लगता है, Su-Fang, मैंने तुम्हें जब पहले देखा था, मैंने थोका नहीं खाया था, तुम्हारी ability को देखे, मैं जानता था, तुम ऐसा कर पाओगे, तभी मंगी कि कहने लगता है, Brothers Su-Fang, तुम्हें तुम्हें मुझे disappoint नहीं किया, मैंने सोसा ही था, तुम ऐसा कुछ करोगे तभी हमें ज्यान डाइनस्टी के एंसिस्टर को दिखाये जाता है जो शूफैंग को पुकारने लग जाता है और शूफैंग को रेस्पेक्ट दिखाने लग जाता है साथी साथ ज्यान डाइनस्टी के सारे लोग भी शूफैंग को रेस्पेक्ट दि कर दरो नी जो हैания वान चैपकर NOW नी अन का गालária का में उमसक्तों को यह हैं कि même जर्च को के बोल रहे चाहिए घ्रान को दिखाए जाता चो कैने लगता है तुम ने रेली में इसमार आंजाए में हीिजान को एक बहुत कर दिया जिसकी वघेससे हमारे old generation के साथ सा new generation के लोगों का bloodline भी powerful हो चुका है तभी शूफेंग हरानी से कहने लगता है क्या कोई मुझे बता सकता है क्या हो रहा है तभी founder शूफेंग के पास आ जाता है और बताने लग जाता है शूफेंग ने जब breakthrough कर दिया तब 18 pillar of light एक्टिफ हो गया था जिसकी वज़े से एक फिनोमेना क्रियत हो और इसकी वज़े से ही जान डाइनेस्टी के सारे लोगों का bloodline पाउर बढ़ चुका है तभी शूफेंग भी कहने लगता है ऐसा है क्या तभी एंजी से शूफेंग के पास आ जाते है और शूफेंग को कहने लगते है मैं future में हमारे generation book में इस खतना के बारे में जरूर लिखूंगा क्योंकि मैं चाता हूँ कि हमारे आने वाले generation के लोग भी है जाने की शूफेंग ने जियान डाइनेस्टी को कितने बार मदद किया है और कितनी बड़ा मदद किया है हम लोगों तबिया में नाइन्स प्रोविंस में किसी एक जगे में दिखाया जाता है जिदा तीन लोग बैठ के बार कर रहे होते हैं और उन में से एक बंदा कहने लगता है तुम लोगों को क्या पता है अजूर ड्रेगन सेट का फाउंडर अजूर ड्रेगन सेट के इंसार्ज है और इसके साथ साथ बहुत सारे पावरफुल एल्डर भी अजूर ड्रेगन सेट को जॉइन करना चाहते है और मुझे यहसा लगता है अजूर्द रेगन सेट फूचर में जाके नाइन प्रोबिंच का सबसे पाउरफुल सेख हो जाएगा और तुम्हें क्या पता है जियान डाइनिस्टी को जी और लू और जंग डाइनिस्टी ने अटेक किया था और तुम्हें यह भी क्या पता है जान डाइनिस्टी को सिफ अजूज रेगन सेट और स्वीट मास्टर गिलने ही मदद किया था और बाकी दूसरे सेक्ट ने मना कर दिया था तुम्हें क्या पता है अब उन सेक्ट का क्या हालत है तभी दूसरा बंदा कहने लगता है उन लोगों का हालत अब क्या है तभी वो जान डाइनिस्टी की मदद नहीं करने की बज़े से उन लोगों का हालत बहुत ही बुरा है वो सिर्फ नाम के है रह गए है और वो जान डाइनिस्टी के पॉलिटिकल पॉपेट के रूप में अब भी फिलाल है तभी तीसरा बंदा कहने लगता है मैं जाके मेरे सन को लगता है वो भी अच्छा एक जगे है तभी में दूसरी तरह मंकी किंग और शुफेंग को दिखाया जाता है जिद्धा मंकी किंग कहने लगता है क्या तुम फर्मिलियन बर्ड माउंटेन रेंज में दुबारा जाके उस टॉम के अंडर दुबारा से जाना चाहते हो तभ में टॉम के अंडर जाना चाहता हूँ तो मैं उसके अंडर से जाना होगा तभी शुफेंग अपने मन में सोचने लगता है हमारे फाउंदर को भी अजूर ड्रेगन मांटेन रेंज में आइस और फायर पॉल मिला था जिसका मतलब यह भी हो सकता है कि बाकी एंपरर टॉम क एंटरेंस में भी ऐसा ही कुछ ट्रेजर हो सकता है तभी दूसरी तरफ दिखाया जाता है मंकी किंग कहने लगता है शुफेंग तुम क्या उस आदमी के साथ उस तॉम के अंडर जाना चाहोगे और अगर वो आदमी फिर से अपने आपके उपर काबू कर पाएगा तो तु तुम एक बार सोच के देखो तभी शुफेंग मंकी किंग को कहने लगता है ब्रदर मंकी किंग आपको इसके बारे में सिंत्य करने की कोई जरुद नहीं है क्योंकि उस आदमी के उपर में बिलीव करता हूँ अगर वो आदमी मेरे साथ एंपर टॉम के अंदर जाएगा तो कोई भी मुझे उदर रोक नहीं पाएगा दूसी तरफ हमें उस आदमी को दिखाये जाता है जो उदर शिकन खा रहा होता है जिसको देख के मंकी किंग कहने लगता है ये कैसा आदमी है जो अभी भी शिकन खा रहा है इस तरीके से तभी मंकी किंग शुफेंग को फिर से कह करना और बाकी अजु ड्रेगन सेट के बारे में तुम सिंता मत करना कल् ép कंद तक फााउंडर कल दिवेशन से बाहर नहीं अ नहीं आ जाते मैं तुमें प्रोमिस करता हूं कि अजु ड्रेगन सेट को मैं बात करthaung कि इस बात को शुर ओ फैंग मंद्की कोई भी आजाए उसको क्तम कर दे है जिसको देखकर बहुत है और लगता है कितना पाउरफुल है इतने पॉरफुल स्पिरित को भी सोते कीरे की तरह माल रहा है और इसके साथ-साथ इधर तो बहुत सारे formation भी है मगर यह इतने आशानी से information को भी तोर रहा है तभी थोरा आगे जाने के बाद शूफेंग को उधर बहुत सारे spirit formation essence मिलता है जिसको देख के शूफेंग सोचने लगता है इधर तो बहुत ही अजीब हो रहा है इधर सारे barrier भी डिश्टर हो चुके है और इधर बहुत सारे evil spirit भी नहीं है और जो इधर है वो सिफ गार्डी कर रहा है जिसको सुनके dang dang कहने ल उसको जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर जीए ठैंक यू और वीडियो कैसा लगा इसके बारे में कॉमेंट कीजिए